आज हम बनाने जा रहे हैं तंदूरी चीज़ मोमोज, जो बहुत ही टेस्टी बनते हैं और ये हम बिना तंदूर के बनाएंगे, बहुत आसानी से बन जाएगा घर पे अवेलेबल सामानों से ही, और ये आपको बिल्कुल 100% तंदूर वाला ही टेस्ट देगा। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने एक बाउल मैदा लिया है, इसमें आधा चम्मच नमक और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी मिलाएंगे और इसका डो रेडी कर लेंगे। इस तरह से थोड़ा सा टाइट डो बनाएंगे हम इसका और इसे फोल्ड इन करके और रेस्ट करने के लिए रख देंगे 15 मिनट तक। थोड़ा सा इसे ऑयल का हाथ लगा लेंगे और फिर कवर करके 15 मिनट्स तक रख देंगे। अब हम स्टफिंग के लिए यहाँ एक बाउल पत्ता गोभी ले लेंगे बारीक कटी हुई, एक प्याज बारीक कटा हुआ और एक गाजर बारीक कटी हुई। इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच काली मिर्च और इसे मिक्स कर लेंगे। अगर पत्ता गोभी में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है तो उसका आप पानी निचोड़ लीजिए, फिर इसमें चीज़ ऐड करना। यहाँ मैं एक चीज़ ऐड कर रही हूँ, आप चीज़ की क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं या फिर स्किप करना चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच ऑयल, रेगुलर ऑयल यूज़ किया है मैंने इसमें। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और फिर इसे साइड में रख लेंगे। अब ये डो को 15 मिनट्स हो चुके हैं। 15 मिनट्स के बाद इसे हम थोड़ा और मसल लेंगे और सॉफ्ट कर लेंगे इसे। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे, थोड़े मीडियम साइज़ के बॉल्स बनाने हैं। इसके बाद हम इसे इस तरह से रोल कर लेंगे। इतना हमें छोटा-छोटा रोल करना है और इसके अंदर ये जो हमने स्टफिंग रेडी की है वो इसमें भर देनी है और इसे इस तरह से फोल्ड करते जाना है। ये देखिए, थोड़ी-थोड़ी लेयर्स लेके हमें बिल्कुल सेंटर में इस तरह से ऐड करते जाना है। ये इस तरह से हो जाए, फिर ये ऊपर जो नोट बन रही है उसे थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे तो इसका शेप और अच्छा आएगा। देखिए, ये इस तरह से मोमोज का शेप आ गया है। बहुत इजी है ये शेप बनाना भी। तो हम इसे मीडियम गरम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, मैदे की कोई भी चीज़ आप फ्राई करें तो बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में अगर डालेंगे तो उसमें बबल्स आ जाएंगे। ये इस तरह से दोनों साइड से फ्राई हो जाए, उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। अब हम इसके लिए एक बैटर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है 3 चम्मच बेसन, आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच काला नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट, आधा चम्मच नींबू का रस और 3 चम्मच दही।
इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी one pinch red food colour. ये ऑप्शनल है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है, वो हम इसमें ऐड करेंगे। फाइव स्पून मैंने यहाँ ऑयल लिया था, आप इसमें मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करें, इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इतना थिक होना चाहिए बैटर। फिर हम इसमें ये हमारे फ्राई किए हुए मोमोज डाल देंगे। ये हम इकट्ठे सारे नहीं डाल देंगे, वरना ये टूटने लगेंगे मिक्स करते टाइम। तो हमें ये मोमोज़ को ये बैटर से कोट कर लेना है सिर्फ, बहुत अच्छे से कोट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ मैं ले रही हूँ ये स्क्यूअर। ये मेरे पास स्टील की स्क्यूअर है, आप स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्टिक को आपको आधा घंटे तक पानी में भिगो के रखना पड़ेगा, वरना वो जल जाएगी जब हम उसे सेकेंगे तो। ये देखिए इस तरह से ये स्क्यूअर में तीन मोमोस आ गए हैं। हम डायरेक्टली इसे गैस पे इस तरह से सेक लेंगे। तो ये हमारे तंदूरी मोमोस का बेस्ट पार्ट है, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमें। देखिए ये हल्का हल्का हमने सेक लिया है सभी तरफ से। तो ये हमारे बहुत ही बढ़िया से गजब से मोमोस बनके तैयार है। ये देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी से मोमोस बनके तैयार होते हैं, बहुत इजी मेथड से। तो आप इसे सर्व कीजिए मेयोनीज और शेजवान चटनी के साथ। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए।